हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 156। आज की हमारी वर्कशीट मैथ्स की वर्कशीट है और पिछले वर्कशीट में हम लोगों ने मैथमेटिकल ऑपरेशंस पर कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स किए थे, उसी को आगे कंटिन्यू किया गया है। आज की हमारी वर्कशीट का नाम है चटनी और अचार। आप सब अपने अपने घर में चटनी और अचार दोनों चीज़ें खाते होंगे। आज हम देखेंगे कि वो जब बनते हैं तो उसमें कितने पैसे लगते हैं, किस तरह से हिसाब रखते हैं, जो बनाने वाले हैं वो क्या कैसे करते हैं, वो सब देखेंगे। रोहन सर्दियों की छुट्टियों में अपने गांव गया था। उसने वहां देखा कि सभी लोग अचार और चटनी बनाने के काम में व्यस्त हैं। रोहन ने इसके बारे में दादी से पूछा। दादी ने बताया कि सर्दियों में उगी सब्जियां पूरा साल नहीं चलेंगी, इसलिए हम उन्हें संरक्षित करने के लिए उनका अचार या चटनी बनाते हैं। यह अचार शहरों में बेचकर उनसे पैसे कमाते हैं ताकि बाकी समय का खर्चा पूरा कर सकें। दादी ने बताया कि सर्दियों में फूल गोभी, गाजर गाजर, शलगम, मटर और टमाटर जैसी सब्जियों का अलग अलग प्रकार से संरक्षण करके उन्हें बाज़ार में बेचा जा सकता है। रोहन ने चटनी और अचार बनाने तथा उसका हिसाब रखने में दादी की मदद भी की। हिसाब करने में आप भी रोहन की मदद कीजिए। सबसे पहले हम एक बार ये सारणी देख लेते हैं। एक टेबल दिया गया है कीमत का, यानी कि किस चीज़ की किस सब्जी की कितनी कीमत है। गाजर यहाँ पर अट्ठारह रुपये की एक किलो दी गई है, मटर छत्तीस रुपये की एक किलो, फूल गोभी तेरह रुपये की एक किलो, शलगम चौबीस रुपये की एक किलो और टमाटर सोलह रुपये के एक किलो। तो ये हमें दिया गया है। अब हम आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन, रोहन की दादी ने डेढ़ सौ किलो टमाटर की चटनी बनाई है। तो टमाटर दिए गए हैं डेढ़ सौ किलो। चटनी बनाते समय उन्होंने दस किलो चीनी तथा एक लीटर सिरका प्रयोग किया है। यदि एक किलो टमाटर की कीमत सोलह रुपये है, जो कि हमें टेबल में भी दी गई थी, एक लीटर सिरके की कीमत पैंतीस रुपये है और एक किलो चीनी की कीमत अड़तालीस है, तो डेढ़ सौ किलो टमाटर की चटनी बनाने में कुल कितनी लागत आई होगी, हमें टोटल कॉस्ट निकालनी है। क्वेश्चन समझ आ गया। टोटल डेढ़ सौ किलो टमाटर हैं, दस किलो चीनी है, एक किलो, एक लीटर सिरका है और इन सब की हमें कॉस्ट दी गई है। हम क्या करेंगे, इन सभी के डेढ़ सौ किलो टमाटर के पैसे निकाल लेंगे, दस किलो चीनी के पैसे निकाल लेंगे और एक लीटर सिरका की कॉस्ट हमें पहले से दी हुई है और इन सबको टोटल कर देंगे। हमारे पास पूरी चटनी की लागत आ जाएगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन किया है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन में हम लोगों ने क्या किया है, दस किलो चीनी की कीमत दस गुना एक किलो चीनी की थी अड़तालीस रुपये, हमने मल्टीप्लाई कर दिया फोर हंड्रेड एटी रुपीज़ आ गए। एक लीटर सिरका की कीमत हमें पैंतीस रुपये दिए हैं, हमने वन से मल्टीप्लाई किया क्योंकि एक ही लीटर है, पैंतीस रुपये। डेढ़ सौ किलो टमाटर की कीमत, एक किलो टमाटर की कीमत है सोलह रुपये, टोटल डेढ़ सौ तो दो हज़ार चार सौ रुपये। चटनी बनाने की कुल लागत हमने ये जो हमारे पास आए four hundred eighty, thirty five और two hundred, two thousand four hundred, इन सबको टोटल कर दिया। हमारे पास कुल चटनी बनाने की लागत आई दो हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये, two thousand nine hundred fifteen rupees. यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू हमें दिया गया है, घर के सभी सदस्यों ने मिलकर गाजर, टमाटर और फूल गोभी का खट्टा मीठा अचार बनाया है। यहाँ पर टमाटर गलती से लिखा हुआ है, हम नीचे जब हम देखते हैं तो इसके लिए हमें दिया है, इसके लिए उन्होंने 25 किलो गाजर, गाजर ठीक है क्योंकि गाजर तो यहाँ पर दी हुई है, 25 किलो गाजर, 25 किलो शलगम इस्तेमाल की है। ये टमाटर शायद गलती से लिखा हुआ है, यहाँ पर शलगम आएगा। और 12 किलो फूल गोभी, फूल गोभी का प्रयोग किया है। कीमत सारणी का प्रयोग करके पता लगाइए कि अचार बनाने के लिए रोहन के घर वालों ने सब्जियों पर कितना खर्च किया होगा। तो ध्यान से अगर हम देखते हैं, हमने टेबल में देखा था, ये हमें टेबल दिया गया है, टेबल में हमने देखा था गाजर की कीमत कितनी थी। हम सिर्फ उन चीज़ों को देखेंगे जहाँ जो हमें इस क्वेश्चन में चाहिए है। गाजर चाहिए है, गाजर की कीमत थी अट्ठारह रुपये, अट्ठारह रुपये। उसके बाद हमें चाहिए शलगम, शलगम की कीमत है चौबीस रुपये। उसके बाद गा फूल गोभी, फूल गोभी की कीमत है तेरह रुपये। तो ये हमने, हमने टेबल से जो हमें सारणी दी गई थी उससे हमने कीमत लिख ली। अब हम क्या देखेंगे, 25 किलो गाजर की कीमत निकालेंगे, 25 किलो शलगम की और 12 किलो फूल गोभी की कीमत निकालेंगे और फिर सबको टोटल कर देंगे, हमारा टोटल खर्च आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन हमने यहाँ पर किया है। तो सेकंड क्वेश्चन में हम लोगों ने क्या देखा है, पच्चीस किलो हमने गाजर की कीमत निकाली, एक किलो गाजर की कीमत अट्ठारह रुपये, हमने पच्चीस से गुना कर दिया, चार सौ पचास रुपये। पच्चीस किलो शलगम की कीमत, एक किलो शलगम की कीमत चौबीस रुपये, छः सौ रुपये आ गया। बारह किलो फूल गोभी की कीमत, एक किलो फूल गोभी तेरह रुपये की, बारह से गुना कर दिया, एक सौ छप्पन रुपये। टोटल सब्जियों पर खर्च कितना आया? टोटल सब्जियों पर खर्च हम लोगों ने साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ, छः सौ रुपये और एक सौ छप्पन रुपये तीनों को टोटल कर दिया, बारह सौ छः रुपये, एक हज़ार दो सौ छः रुपये आया, one thousand two hundred six rupees. तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन पर, थर्ड क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। थर्ड क्वेश्चन हमें दिया गया है, रोहन के परिवार ने कुल मिलाकर पिचहत्तर किलो अचार बनाया है। यदि वे अचार को आधा आधा किलोग्राम के मर्त बर्तन मर्तबान में भरते हैं तो उन्हें कुल कितने मर्तबानों की आवश्यकता होगी? मर्तबान होते हैं ये जिनके अंदर अचार पैक करके रखे जाते हैं। आप अगर अचार वाली शॉप पर जाते हैं तो वो ऐसे ही बर्तन पर में अचार रखते हैं। तो टोटल पिचहत्तर किलो अचार, ध्यान से क्वेश्चन समझेंगे, टोटल है सेवेंटी फाइव के जी और आधा आधा किलो के मर्तबान है, यानी कि एक जो बर्तन है, एक बर्तन में सिर्फ आधा किलो ही आता है। तो हमें कितने मर्तबानों की आवश्यकता होगी? अगर हम मेंटल मैथ्स के हिसाब से इस क्वेश्चन को करना चाहें तो सिंपल सी बात है, एक किलो के लिए हमें दो मर्तबानों की आवश्यकता होगी, एक किलो के लिए हमें दो मर्तबानों की आवश्यकता होगी, तो पिचहत्तर किलो के लिए हमें कितने की? हमने दो से गुना कर दिया। अगर हम सिंपल मेंटली सॉल्व करें, यहाँ से हम लोग ना देखें तो हमें कितने की आवश्यकता होगी? आधा आधा किलो में तो एक किलो अचार के लिए दो बर्तनों की ज़रूरत होगी, तो पिचहत्तर किलो के लिए हमने दो से गुना कर दिया, डेढ़ सौ। कितने मर्तबान चाहिए हमें? One hundred fifty. सिंपल सा क्वेश्चन था ये तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Question number four. Question number four है, रोहन के दादाजी ने ये सारे मर्तबान बाजार में बेचने के लिए भेजने हैं। इसके लिए वह गत्ते के बड़े बड़े डिब्बे लेकर आए हैं। यदि वह एक बड़े डिब्बे में अचार के छः मर्तबान रखते हैं तो कुल डेढ़ सौ मर्तबान कितने डिब्बों में पैक होंगे? तो हमारा आंसर डेढ़ सौ मर्तबा मर्तबान आया था, यानी कि टोटल हंड्रेड एंड फिफ्टी मर्तबान कितने डिब्बे चाहिए होंगे अगर एक डिब्बे में छः मर्तबान आते हैं तो। मैंने आप लोगों को बताया है, ज़्यादा चीज़ें दी हूँ और कम चीज़ें पूछी हूँ तो हम डिवाइड करते हैं। हम वही करेंगे, कुल मर्तबान डेढ़ सौ, एक डिब्बे में मर्तबान छः, दोनों को डिवाइड करके ट्वेंटी फाइव। कुल कितने डिब्बे चाहिए? पच्चीस डिब्बे चाहिए और हर डिब्बे में हम छः छः मर्तबान रख देंगे। ये हो गया हमारा ये वाला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। रोहन के दादाजी ने एक मर्तबान की कीमत एक सौ पिचहत्तर रुपये रखी है, तो अचार के डेढ़ सौ मर्तबानों की कीमत कितनी होगी? एक मर्तबान की कीमत एक सौ पिचहत्तर रुपये है तो डेढ़ सौ की कितनी होगी? सिंपल सा क्वेश्चन, मल्टीप्लाई कर देंगे। कम दे करके, एक की दे करके ज़्यादा की पूछी है, हम मल्टीप्लाई कर देंगे। एक मर्तबान की कीमत, कुल मर्तबान, सभी मर्तबान की कुल कीमत मल्टीप्लाई कर दिया, आंसर आ गया छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। यानी कि दादाजी जब उनको बेचने के लिए जाएंगे तो उनको टोटल रुपीज़ कितने मिलेंगे, जब अगर सारे बिक जाते हैं तो छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। अब आते हैं नीचे, worksheet का हमें पेज नंबर ट्वेल्व एंड थर्टीन करना है, बारह और तेरह करना है, तो इसको हम देख लेते हैं एक बार। ये है हमारा worksheet का पेज नंबर ट्वेल्व, इसके बाद हम थर्टीन कर लेंगे। क्वेश्चन दिया गया है, Priya and her mother went to a book fair at Pragati Maidan. Priya और उसकी मम्मी प्रगति मैदान में बुक फेयर में जाते हैं। Priya was very happy to see different types of books. Priya को बहुत मज़ा आता है, खुशी होती है अलग अलग तरह की किताबें देखकर। She purchased a colouring book, colouring for kids for herself. वो खुद के लिए एक बुक लेती है और अपनी तीन दोस्तों के लिए भी वही बुक ले लेती है। एक बुक की कीमत पैंतालीस रुपये है, तो बताओ कि टोटल उसने कितने पैसे दिए होंगे। तो एक बुक की कीमत अगर पैंतालीस रुपये है तो टोटल चार किताबें हो गई, एक उसकी खुद की और तीन उसके दोस्तों की, तो टोटल पैसे हो गए एक सौ अस्सी रुपये। ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया है, if her mother gave two hundred rupee note to the shopkeeper, अगर उसकी मम्मी ने दो सौ रुपये का नोट दुकानदार को दिया है तो वो कितने रुपए वापस देगा? दो सौ में से एक सौ अस्सी रुपये काट कर वो बीस रुपये वापस दे देगा। ये हो गया हमारा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट वाले में दिया है, प्रिया ने ये जो टेबल में बनी हुई तीन किताबें हैं ये भी खरीद ली हैं, तो बताओ कि वो how much money did she pay for these three books. इन तीन किताबों के लिए वो कितने पैसे देगी? तो हमने तीनों को टोटल कर दिया है eighty two, ninety six, seventy five, तीनों को ऐड करके टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री रुपीज़ हो गए। नेक्स्ट है, हमें नीचे दिया है एक रेस में दौड़ने वाले बारह लोग हैं, अगर उनमें से एक चौथाई लोग रेड कलर की कैप पहने हुए हैं, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, बहुत आसान क्वेश्चन अगर समझ में आ जाएगा तो। There are twelve runners in a race, quarter of them, हम लोग क्वार्टर की बात आई है तो हम लोग क्वार्टर कहाँ पढ़ते हैं? घड़ी में पढ़ते हैं हम लोग क्वार्टर। हमने एक सर्कल बनाया, उसके चार हिस्से कर दिए, क्वार्टर का मतलब चौथा हिस्सा। तो इस पूरे, मान लो कि ये पूरा का पूरा जो हमारा बना है सर्कल, ये हैं बारह लोग। बारह में से एक चौथाई लोग लाल कलर की कैप पहनते हैं, यानी कि एक चौथाई लोग लाल कलर की कैप पहनते हैं। तो इन सभी में अगर हम देखें तो एक चौथाई कितना आया? तीन लोग, तीन इसमें, तीन इसमें, तीन इसमें, तीन इसमें, तभी तो बारह हुए। तो तीन लोग यानी कि रेड कलर की कैप पहनते हैं। नेक्स्ट है half of them green cap पहनते हैं। हाफ ऑफ देम, हाफ का मतलब आधा, तो हम लोग आधे को ग्रीन कलर से कर देते हैं, यानी कि ग्रीन कलर कितने लोग पहनते हैं? तीन और तीन, छः लोग पहनते हैं। तो इन्होंने पूछा है कि ऐसे कौन कितने लोग रह गए जो ना रेड कलर की कैप पहनते हैं और ना ग्रीन कलर की, तो कितने बच गए? तीन लोग। ये हम मेंटल मैथ्स का क्वेश्चन के हिसाब से अपने दिमाग से भी कर सकते हैं और यहाँ पर मैंने प्रॉपर डिवाइड करके भी सॉल्व करके बताया है, तो हम इस तरीके से भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमारी ये worksheet कंप्लीट होती है। एक बार पेरेंट्स के लिए देख लेते हैं क्या सुझाव दिया है आज। बच्चों को उन सब्जियों या फलों के बारे में बताएं जिन्हें वह हम सुखाकर या किसी भी तरह से संरक्षित कर सकते हैं, जैसे मेथी को सुखाना, आंवले का मुरब्बा बनाना आदि। तो अपने पेरेंट्स के साथ ये डिस्कस कर लेंगे और यहाँ हमारी worksheet कंप्लीट होती है।